हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi में। आज मैं आपको कॉर्न के ढोकले बनाना सिखाऊंगी। इंस्टेंट है, पंद्रह मिनट में बन जाते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। तो रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसके अंदर बैटर बनाएंगे। तो एक कप मैंने यहाँ पे सूजी लिया है, उसके साथ मैंने एक कप छाछ ली है। आप दही का भी यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ी थोड़ी छाछ हमें इसके अंदर ऐड करनी है और बैटर को अच्छे से मिक्स करना है। हमें जैसे नॉर्मल हम इडली ढोकला का जो बैटर बनाते हैं वैसे ही ये सूजी का बैटर मिलाना है, लेकिन सूजी बाद में फूलती है तो पहले हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे। अगर बाद में ज़रूरत पड़े तो हम बाद में फिर से भी पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे कि मैंने पूरी छाछ ऐड कर दी है। अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो हमारा बैटर बराबर एकदम परफेक्ट मिक्स हो चुका है। अच्छे से हमारा जो सूजी है वो छाछ के अंदर मिक्स हो गया है। थोड़ा ठीक है तो मैंने फिर से वन फोर्थ कप जितना पानी ऐड किया है और एक बारी अच्छे से उसको मिक्स कर लेंगे और इसको 10 मिनट के लिए ढक के रहने देंगे। उसके बाद हम एक पेस्ट बनाएंगे, हम कॉर्न में डालेंगे तो ये बैटर और हमारा पतला होगा। तो बस इसको हम ढक देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। तब तक हम इसके अंदर ऐड करने के लिए एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो एक मिक्सर जार ले लिया है, उसके अंदर मैंने यहाँ पे लिए है फ्रेश स्वीट कॉर्न। मैंने यहाँ पे फ्रोज़न लिए हैं, आप फ्रेश वाले ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने थ्री फोर्थ कप जितना लिया है, अब उससे ज़्यादा या फिर कम भी ऐड कर सकते हैं। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे तीन चार लहसुन की कलियाँ, उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। और दो हरी मिर्च ऐड कर देंगे, जितना तीखा पसंद है आप इस हिसाब से। मैंने अदरक का टुकड़ा भी ऐड कर दिया है। उसको क्रश करेंगे, हम पानी बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे, ऐसे ही मैंने उसको क्रश कर लिया है। तो हमारा यह बैटर है वो सेट हो चुका है, सूजी बहुत ही अच्छे से फूल गई है। तो बस जो हमने पेस्ट बना के रखी है वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारी पेस्ट अंदर ऐड कर दी है। अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद नमक ऐड करेंगे। नमक यहाँ पे मैंने वन टीस्पून ऐड किया है, यानी कि स्वाद अनुसार। आधा चम्मच हल्दी ऐड करेंगे ताकि कलर भी बहुत ही बढ़िया आए। तो अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिर से हम जो पेस्ट बनाया था उसमें ही हम वन फोर्थ कप जितना पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमारा परफेक्ट कंसिस्टेंसी हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है। ज़्यादा पतला ना करें, नहीं तो ढोकले अच्छे नहीं बनेंगे। तो बस बैटर एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। अभी हम इसके अंदर इनो मिलाएंगे। उससे पहले मैंने यहाँ पे एक चम्मच ऑयल डाला है ताकि ढोकले बहुत ही सॉफ्ट बने। उसके बाद हम नींबू का रस ऐड करेंगे, क्योंकि जो हमने स्वीट कॉर्न डाले हैं वो हल्के मीठे रहेंगे तो ढोकले थोड़े मीठे हो जाएंगे। उसके लिए हमने ऐड किया है वन टेबलस्पून जितना नींबू का रस। फिर हम थोड़ा क्रंचीनेस लाने के लिए हम थोड़े से होल जो स्वीट कॉर्न है वो ऐड करेंगे, करीब आधा कप जितना। उससे बहुत ही बढ़िया क्रंचीनेस आते हैं ढोकले में, तो वो ऐड करना है लास्ट में। अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देखेंगे कि बैटर परफेक्ट मिक्स हो चुका है। तो बस अभी हमने इनो ऐड करना है। इनो मैंने वन टीस्पून ऐड किया है, आप फ्लेवर बिना का इनो ऐड कीजिए। उसके अंदर हम एक टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे ताकि इनो एक्टिवेट हो जाए और तुरंत ही एक ही दिशा में उसको मिक्स करना है और तुरंत ही हमें उसको स्टीमर में स्टीम करने के लिए रख देना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बैटर अच्छे से फ्लफ़ी हो चुका है।
आप इनो की जगह सोडा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इनो से अच्छे फ्लफ़ी ढोकले बनते हैं जब हमें इंस्टेंट बनाना है तो। और ऊपर से हम थोड़े से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड करेंगे ताकि उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आए। तो बस आप चाहे तो मेथी की भाजी, पालक की भाजी भी कट करके ऐड कर सकते हैं। हमारी जो ढोकले की थाली है मैंने पहले ही ऑयल से ग्रीस करके रखी थी, उसके अंदर हमने जो बैटर है वो ट्रांसफ़र कर लिया है। अभी हमारा स्टीमर भी सेट हो चुका है, गर्म हो चुका है। ढक के उसको 10 से 12 मिनट तक उसको स्टीम करने देंगे। ऊपर से थोड़ी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और उसको ढक देंगे। तो आप ध्यान रखना है गैस की आंच यहाँ पे मीडियम टू हाई रखनी है, स्लो फ्लेम पे नहीं करना है। और 10 मिनट तक उसको अच्छे से स्टीम होने देना है। अगर बीच में आप एक बार चेक भी कर सकते हैं। तो यहाँ 12 मिनट जितना समय हो चुका है, अभी हम खोल देंगे। आप देखेंगे कि ढोकले बहुत ही बढ़िया से फूल चुके हैं। अगर आपके कच्चे रह गए हैं तो आप और पाँच मिनट उसको स्टीम कर लीजिए। आप देखेंगे एकदम चाकू क्लियर आया है, यानी कि ढोकले अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। बस तो अभी प्लेट को निकाल लेंगे, एक हमारा तड़का तैयार करेंगे। तो पैन के अंदर मैंने दो चम्मच जितना ऑयल डाल दिया है, एक चम्मच राई ऐड करेंगे। राई ऐड करने के बाद हम गैस की आंच स्लो कर देंगे। उसके बाद हम ऐड करेंगे एक हरी मिर्च दो से तीन कटी हुई। अगर आप कम तीखा खाते हैं तो कम ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम ऐड करेंगे करी लीव्स चार पाँच जितनी। उसके बाद हम ऐड करेंगे सफ़ेद तिल एक बड़ा चम्मच। गैस को बंद कर देंगे। हमारा जो तड़का है वो एकदम तैयार हो चुका है और जो हमारा तिल है वो भी फूटने लगा है। तो बस अभी हम वेट नहीं करेंगे, जो ढोकले की थाली है उसके अंदर पूरा तड़का स्प्रेड कर देंगे और अच्छे से उसको स्प्रेड कर देना है। आप देखेंगे कि ढोकला बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। आप तड़का ज़रूर लगाएं, उससे ही फ्लेवर और टेस्ट बढ़िया आता है। तो बस अच्छे से फैला लिया है, ढोकला हल्का ठंडा हो चुका है। उसके बाद हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे गर्मा गर्म सूजी वाले इंस्टेंट कॉर्न ढोकले बनके तैयार हो चुकी हैं। आप भी ज़रूर बनाइए, बहुत ही स्पॉन्जी और इंस्टेंट नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। हेल्दी तो है ही और 10 से 15 मिनट में बन जाता है। आप देखेंगे कि बहुत ही स्पंजी ढोकले बने हैं। तो आप भी इसको लहसुन की चटनी, टोमेटो केचप या ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं। इवनिंग स्नैक्स या फिर चाय के साथ ये नाश्ता ज़रूर बनाएं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।